Hello students, happy new year to all of you. I hope आप सबने अपना ये नया साल एक अच्छी उम्मीद के साथ जो है शुरू किया होगा, एक नई रेजोल्यूशन के साथ, और इस साल आप और अच्छी तरीके से अपनी स्टडीज़ में मेहनत करेंगे, ऐसी आपसे उम्मीद की जाती है। आपके एग्ज़ाम सेकंड टर्म के हो चुके हैं और आपका कोर्स जो है वो भी कंप्लीट हो चुका है। अब आपका कोई भी चैप्टर जो है वो नहीं रहा है जो आपको करवाना रह गया हो। तो अब हम सिर्फ तैयारी करेंगे कुछ चैप्टर्स के। मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स या इंपॉर्टेंट डेट्स जो हैं वो आपको दूंगी वीडियोस के अंदर, या प्रैक्टिस के लिए जो क्वेश्चंस दूंगी वो आपको कॉपी में करने होंगे। तो हर वीडियो को आप बहुत ध्यान से देखें और उसमें जो क्वेश्चंस दे रही हूँ उन क्वेश्चंस को वो उन क्वेश्चंस को आप अपनी कॉपी में ज़रूर करें। कोई भी अगर आपकी प्रॉब्लम हो तो आप अपनी क्लास टीचर को बोल सकते हैं या फिर आप मुझे भी मैसेज कर सकते हैं, जो भी आपको किसी भी चैप्टर के रिगार्डिंग किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो। तो इस वीडियो में मैं आपको सिविक्स के जो आपके दो चैप्टर हैं, the constitution and the preamble और directive principles of state policy, इनके एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स दूंगी। ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स आपको कॉपी में करने हैं। इस वीडियो में मैं आपको जो क्वेश्चन आंसर्स दे रही हूँ उनके आंसर भी आपको दे रही हूँ, तो आपको एज it is उसको कॉपी में करना है। इसके बाद मैं आपको जो भी क्वेश्चंस दूंगी वो प्रैक्टिस के लिए होंगे, उनके आपको आंसर्स नहीं मिलेंगे, उनके आंसर्स आपको खुद ढूंढने होंगे। तो ये चैप्टर आपके दोनों सिविक्स के मैं आज आपको दे दूंगी, जिसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स आपको कॉपी में एक साथ ही करने होंगे। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, give three points which define the philosophy underlying the constitution. तीन पॉइंट्स बताने हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन की फिलॉसफी के बारे में बताते हैं। तो इसका आंसर है, the philosophy underlying the constitution is the constitution derives all its authority from the citizens of the country and the state is the creation of the people. कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अपनी सारी अथॉरिटी जो है वो ये कहता है कि सारी पावर जो है वो भारतीय जनता, जो भारत के जो लोग हैं, जो इस भारत को बनाते हैं, इस स्टेट को बनाते हैं, उनके हाथों में दी जाती है। The country must be governed according to the limit set by the sovereign people. कि जो हमारी जो कंट्री है वो गवर्न कैसे की जाएगी, वो चलाई कैसे जाएगी, वो चलाई जाएगी यहाँ की जो जनता है उनके द्वारा, उनके द्वारा जो लिमिट सेट की जाएगी उन्हीं के द्वारा जो है ये देश, ये कंट्री जो है वो रन करेगी। नेक्स्ट को नेक्स्ट पॉइंट है, the Supreme Court has the sole authority to interpret the constitution. कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक्चुअल अथॉरिटी होगी जो कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करेगी, जो कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताएगी और उसके ऊपर किसी भी तरीके की बाउंडेशन नहीं होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, throw some light on the equality of all the individuals as stated in the constitution. कि हमें जो इक्वालिटी से रिलेटेड, हर इंडिविजुअल की जो इक्वालिटी से रिलेटेड जो बातें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखी गई हैं उनके बारे में बताना है। तो इसका आंसर है, according to the constitution all the individuals are equal in the eye of law and no discrimination should be done on the basis of caste, creed, race, gender, religion और वेल्थ। यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग हर व्यक्ति कानून की निगाह में इक्वल है, किसी भी व्यक्ति के साथ किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं किया जा सकता, चाहे उनकी कास्ट के आधार पर हो, चाहे वो उनकी रेस के आधार पर हो, चाहे जेंडर के आधार पर हो, चाहे अमीरी गरीबी के आधार पर हो, किसी भी आधार पर, धर्म के आधार पर हो, कानून किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं कर सकता है। हर व्यक्ति कानून की निगाह में इक्वल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is universal adult franchise. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही ज़रूरी भी है आपका ये समझना कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज क्या है। तो इसका आंसर है, the constitution gives all adult Indian citizens the right to vote irrespective of caste, sex, religion, social status, wealth and education. कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सारे एडल्ट सिटीजन्स को, भारतीय सिटीजन्स, एडल्ट मतलब हमारे देश में 18 साल का जो व्यक्ति हो जाता है उसको एडल्ट कंसिडर किया जाता है। तो हर भारतीय नागरिक जो 18 साल का हो चुका है वो कानून की दृष्टि में, कानून की निगाह में जो है वो एडल्ट हो चुका है और उसको वोट देने का अधिकार मिल जाता है, बिना ये देखे कि वो किस रिलीजन से बिलोंग करता है, कि वो गरीब है कि अमीर है, चाहे वो औरत है कि आदमी है, वो किसी भी कास्ट का क्यों नहीं है, वो पढ़ा लिखा है या नहीं है, ऐसा कुछ नहीं देखा जाता। क्योंकि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था उस वक्त कहीं पर भी ऐसा नहीं था कि हर नागरिक को वोट देने का अधिकार हो, कहीं पर औरतों का अधिकार नहीं था, कहीं पर गरीबों को अधिकार नहीं था। तो कोई कंट्री ऐसी नहीं थी जहाँ पे सबको अधिकार हो मिले ये कि वो वोट दे सकते हैं। लेकिन हमारे देश को जब कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जा रहा था तो हमारे देश में ये बात कही गई कि हम जब इक्वालिटी लेकर आ रहे हैं तो इक्वालिटी में हम वोट देने का अधिकार भी सबको ही देंगे, चाहे वो आदमी हो, चाहे वो औरत हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो किसी भी रिलीजन से बिलोंग करता हो। तो वोट देने का अधिकार जो है हर किसी को मिलता है। The right to vote is denied to those who are unsound mental health और आर इंसॉल्वेंट. मतलब वोट देने का अधिकार सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए मना है जो मेंटली जो है डिस्टर्ब्ड है, जो दिमागी तौर पे जो है वो काबिल नहीं है, क्योंकि उनका वोट जो है वो माना नहीं जा सकता, क्योंकि उनकी सोचने समझने की क्षमता नहीं होती। और इसी को यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज कहा जाता है।
ये थे आपके chapter 12 the constitution and the preamble के एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स। अब आपके दो क्वेश्चन आंसर्स जो और, और दे रही हूँ वो दे रही हूँ आपको chapter 13 directive principles of state policy के। इसके सिर्फ दो ही क्वेश्चंस हैं। Mention two directive principle with reference to standard of living of citizens, जो सिटीजन्स के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को रेफरेंस करते हुए कोई भी दो प्रिंसिपल्स आपको बताने हैं। इसमें है there should be an adequate means of livelihood for all its citizens, कि हर सिटीजन को, हर नागरिक को जो है उसके बेसिक जीने का जो अधिकार है वो मिलना चाहिए कि वो अपनी जीवन की जितनी भी ज़रूरतें हैं उनको पूरा कर सके। और it is important to ensure that every citizen enjoys a decent standard of living and leisures, कि हर नागरिक जो है वो इस तरीके से जिए कि वो एक अच्छी लाइफ जी सके, उसको भूखमरी की ज़िंदगी या बहुत ही गरीबी की ज़िंदगी ना जीनी पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain briefly what is Gandhian principle. Gandhian principle क्या है उसके बारे में बताना है। तो during the freedom movement, freedom movement के दौरान Gandhi ji had worked out a plan for social development. Gandhi ji ने कुछ सोशल डेवलपमेंट के ऊपर काम किया था, उन्हीं के कुछ आइडियाज़ को लिया गया डायरेक्टिव प्रिंसिपल में और इसीलिए उनको गांधीयन प्रिंसिपल्स कहा जाता है। तो ये आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स हो गए दो चैप्टर के। आप इनको कॉपी के अंदर ज़रूर कर लें और जब भी एग्ज़ाम होंगे उनके लिए आपको ये प्रिपेयर भी करने होंगे।